तो आज जब फैकल्टी मीटिंग हमारी हुई थी तो उसमें एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ जो कि बहुत छोटी सी बात है बट वो एक क्वेश्चन उभर के आया एंड I thought मैं आपके साथ वो शेयर करूँ। तो बेसिक क्वेश्चन वाज कि ऐसा जनरली क्यों पाया गया है कि जो भी बैक बेंचर्स होते हैं या एवरेज स्टूडेंट्स होते हैं क्लास टाइम पे या स्कूल टाइम पे, वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में काफ़ी एक्सेल कर जाते हैं as compare to the top rankers. कुछ तो ऐसे गिफ्टेड बच्चे होते ही हैं जो जिनकी लाइफ इनिशियली सॉर्टेड रहती है, शुरू से ही सॉर्टेड रहती है, they clear the exam. But most of the toppers we see they struggle in competitive exams and overall in career. तो ऐसा क्यों होता है, राइट right? तो बात तो बहुत छोटी सी थी but I thought of sharing it with you कि हमारा पर्सपेक्टिव उस चीज़ में क्या है, है ना। Welcome to Sleepy Classes and आज हम ऐसे ही डिस्कस करेंगे पेपर क्लियर करने की फिलोसफी। सो, हमने उसके जो निष्कर्ष हैं कुछ वो निकाले and we finally found out कि एक्चुअली में आपको क्या ऐसा एक्स्ट्रा करना चाहिए या क्या ऐसे टॉपर्स जो हैं वो डिफ्रेंशिएट करते हैं एक बैक बेंचर से या एवरेज स्टूडेंट से, जो कि इनिशियल स्टेज से तो नहीं बट जो आगे लंबी हमारी लाइफ की दौड़ है जो एवरेज स्टूडेंट्स को या बैक बेंचर्स को हेल्प करती है in excelling further, right. So अब हमारे बीच में एक क्वेश्चन आता है कि what do you need to actually achieve before you actually clear the paper, right? कि क्या आपको एक्स्ट्रा ऐसा करना चाहिए फॉर अ टॉपर कि उसे अब फाइनली आगे जो है वो क्लैरिटी मिलती रहे, या पेपर जब आप देने बैठते हो बीट कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम, आपका माइंडसेट क्या होना चाहिए उस टाइम पे, right. So what do you actually need to achieve before actually clearing an exam, be it कोई भी एग्जाम हो, राइट right? यहाँ पे मैं बोर्ड्स की बात नहीं कर रही हूँ, यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की। तो कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट माइंडसेट्स या माइंड फ्रेम्स या जो पॉइंटर्स हमारे दिमाग में आए जो हमने उस बात में डिस्कस किए, मीटिंग में डिस्कस किए, वो मैं आपके साथ आज शेयर करूंगी, जो कि कहीं ना कहीं रेलेवेंट भी हैं। एंड अगर हम देखें हमारे साइकोलॉजिस्ट जो कि उस मीटिंग में बैठे हुए थे उनसे भी हमने बात की तो they also said कि एक्चुअली में जो बच्चे हैं जब उन्हें कॉल्स आती हैं ओवरऑल उनको पता ही नहीं होता कि कौन सी डायरेक्शन में वो आ गए हैं, यूपीएससी क्लियर कर रहे हैं और यूपीएससी का पता ही नहीं होता कि किस तरीके की किस लेवल की तैयारी चाहिए, बस यूपीएससी करनी है और कोई मोटिव नहीं होता है लाइफ में। So this is not the solution, क्योंकि अगर आपको पता है पेपर जो है क्लियर करने की यहाँ पे परसेंटेज एक परसेंट से भी बहुत ज़्यादा कम है, राइट। सो अब उस उम्मीद के साथ अगर आप पढ़ते जा रहे हैं कि आपको आगे पीछे का कुछ नहीं पता है, बस पेपर देना है, इस वजह से हम क्लियर कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं पेपर, तो ओवरऑल केस में हमें पता है पेपर क्लियर नहीं होने वाला है ऐसे, है ना। तो आपको पूरी जानकारी होना ज़रूरी है, आपका एक प्रॉपर माइंडसेट क्या होना चाहिए while giving any kind of competitive exam, वो आपको पता होना चाहिए, राइट। सो कुछ ऐसे पॉइंटर्स हैं वो ले डाउन किए, मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी। This is a general video, यहाँ पे कोई कोर्स की प्रमोशन नहीं हो रही है।
तो स्टूडेंट पर्सपेक्टिव से, क्योंकि हम भी उसी टाइम पे यहाँ पे भी रहे हैं, आपकी सिचुएशन में भी रहे हैं, सब कुछ हमने देखा है, तो उसका कुछ ऐसे वैलिड डिस्कशन पॉइंट्स जो है वो मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ। First is identifying the cracks, that is vulnerability was the first point we discussed. कि जनरल केसेस में जो बेसिकली अब ऐसे ही बता देती हूँ कि जो टॉपर्स होते हैं बच्चे, उनके केस में क्या होता है कि उनको होता है कि स्टार्टिंग से ये चीज़ माइंडसेट स्कूल से रही है ना कि जो हम बता रहे हैं बिल्कुल एक्यूरेट होगा, बिल्कुल उसमें आ, कोई भी इशू हो ही नहीं सकता है। तो वो स्टबर्ननेस डेवलप हो जाती है कि नहीं, मेरा आंसर बिल्कुल सही होगा, मैं गलती कर ही नहीं सकता। सो, हमारे अकॉर्डिंगली ऐसा होता है कि अनटिल एंड अनलेस आप किसी के लिए वल्नरेबल नहीं होते, किसी सिचुएशन के लिए वल्नरेबल नहीं होते हैं, तो उस सिचुएशन में आप अपने अंदर की लाइट नहीं देख पाते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि कोई भी लाइट को पास करने के लिए एक वॉल में से क्रैक का डेवलप होना बहुत ज़रूरी है, राइट? कि वो स्टबर्ननेस कि मैं ही बिल्कुल सही हूँ, उस टाइम पे वहाँ पे जब वल्नरेबिलिटी आपकी ख़त्म ही हो जाती है, वल्नरेबल हो ही नहीं सकते, आपने एक ब्लॉक क्रिएट कर दिया है अपने माइंड में कि जो मैं बता रहा हूँ वो सही है, तो आप अपने आप को वल्नरेबल सिचुएशन में डालना ही नहीं चाहते कि आप कोई नया पर्सपेक्टिव देखेंगे, राइट? तो in that case you need to accept certain things. वो वल्नरेबिलिटी आपको दिखानी पड़ेगी कि नहीं हो सकता है कि जो सामने वाला आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा है वो आपको नहीं पता और वो भी सही हो, राइट? यहाँ पे पर्सपेक्टिव की बात है। दूसरी चीज़ कि हम जो देखते हैं बैक बेंचेस में या एवरेज स्टूडेंट्स में, क्योंकि जो बच्चे होते हैं टॉपर्स वो बहुत ही घिस्सू होते हैं, है ना, कि सिर्फ बुक्स है, बुकिश नॉलेज है, आसपास की दुनिया का कुछ नहीं पता होता है। वेर एवरेज और जो बैक बेंचर्स होते हैं उनके जनरल इंटरेस्ट जो है वो दुनिया में ज़्यादा होते हैं। एंड इसका बेस्ट एग्जाम्पल मैं ये देख सकती हूँ कि जब भी कोई आपका यूपीएससी का, जब आप सपोज कीजिए इंटरव्यू देने जाते हैं, कोई भी इंटरव्यू देने जाते हैं, वहाँ पे आपके जनरल इंटरेस्ट, आपकी हॉबीज़, आपसे करंट अफेयर्स, आसपास की आपकी परसिवरेंस कैसी है, परसीव कैसे करते हैं चीज़ों को, वो सारी चीज़ें यहाँ पे पूछी जाती हैं। इन सच अ केस यहाँ पे जो टॉपर बच्चा है उसने किताबी दुनिया से बाहर कोई दुनिया एक्चुअली में देखी ही नहीं है, बट जब आपको कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम आप करते हो क्लियर, उसके बाद आपको एप्लीकेशन जो करनी है उसकी, वो किताबों से हटके एप्लीकेशन अलग होती है। Me being a law student, हमें भी बहुत घिसना पड़ता था, है ना, लॉज पढ़ने पड़ते हैं, बट एक्चुअली में जब आप प्रैक्टिस करने जाते हो, जज के पेपर देने जाते हो, तो बहुत ज़्यादा अलग सिनारियो होता है जब उन लॉज की एप्लीकेशन होती है, राइट? तो इस केस में आपको अपने जनरल इंटरेस्ट को भी डेवलप करना है पढ़ाई के साथ साथ। देन ओपिनियन एंड अंडरस्टैंडेबिलिटी, सबसे बड़ी बात कि ओपिनियन जब तक आपका किसी चीज़ के ऊपर नहीं होगा तब तक आपकी अंडरस्टैंडेबिलिटी किसी चीज़ को लेकर कैसी है वो आप कर ही नहीं सकते हो आइडेंटिफाई। एक गलत ओपिनियन चाहे है, बट वो ये चीज़ क्या डिनोट करती है कि आपको उस चीज़ की अंडरस्टैंडिंग तो बेसिकली हो रही है, तभी आप उसके अगेंस्ट या उसके लिए सवाल या अपना ओपिनियन दे रहे हो।
तो जहाँ पे आपको ओपिनियन ही नहीं है, मोस्ट केसेस में हम ये चीज़ देखते हैं, या तो आप सिचुएशन को बाईपास करने की कोशिश कर रहे हो या फिर क्या हो रहा है कि आपको उस चीज़ के बारे में समझ ही नहीं है, राइट। तो हमेशा हैव एन ओपिनियन, एंड आपका ओपिनियन जो है आपके आंसर्स में जब आप मेंस की राइटिंग की बात करते हैं वहाँ पे वो दिखता है साफ, है ना। तो ओपिनियन होना किसी भी सिचुएशन को लेकर यहाँ पे ज़रूरी होता है, उसी के बेसिस पे आप अपने आंसर्स को डेवलप करते हो, है ना, आप अपना एक माइंडसेट डेवलप करते हो। देन एक्सेप्टेंस एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पे एक डिफ्रेंसिएशन रहती है एक टॉपर की, यही कि उसको कोई और उससे आगे ना निकल जाए, उसकी एक्सेप्टेंस नहीं आती है जल्दी से। वेरएज जब वही घिस्सू टॉपर बच्चा दुनिया में ऐसे ट्वेल्थ पास करके आ जाता है, उसको दिख रहा है कि मेरे से भी आगे बहुत सारे लोग हैं, है ना, तो उस चीज़ की एक्सेप्टेंस नहीं आती है and finally that person breaks, right. तो breaks in that in that sense कि वो आगे बढ़ ही नहीं पाते, उस दुनिया से कभी मैच नहीं कर पाते। I am not talking about the exceptional cases, but general cases में यहाँ पे क्या हो रहा है कि वो एक्सेप्ट ही नहीं कर पाते कि मुझसे कोई बेटर हो भी सकता है, राइट right? कि जो एवरेज स्टूडेंट होता था मेरी ही क्लास में, आज वो इतना ज़्यादा एक्सेल कर रहा है। कि जब तक आपको एक्सेप्टेंस नहीं आती इस चीज़ को लेकर कि हाँ मैं भी गलत हो सकता हूँ या मैं परफेक्ट नहीं हूँ, मेरे को कॉन्टिन्यूसली चलना है, चाहे मैं स्लो वॉक करके ही चलूँ, मैराथन भागनी है मुझे, life is a marathon, right, तो मैराथन भागनी है मुझे। तो एकदम से आप रुक जाते हो, टॉपर्स जो है वो रुक जाते हैं, उनके दिमाग में ये रहता है कि नहीं, ये बर्डन जो है दिमाग में उनको वही चीज़ है कि मेंटल स्टेबिलिटी वहाँ पे नहीं रहती है। इसके अलावा ऑलवेज हैव हॉबीज, राइट। तो अभी जो हमारे स्लीपी की फैकल्टी है, दो आपको पढ़ा रही है, है ना, but still they have their hobbies. Ayush sir की बात करते हैं तो वो जिम के अभी भी रूटीन फॉलो कर रहे हैं। सिमिलरली शेखर सर जो है वो आपको डेली बताते रहते हैं उनका जो रीडिंग हैबिट्स है, so on and so forth, है ना। अब सभी अपनी अपनी हॉबीज़ को परस्यू करते हैं, क्यों? क्योंकि आप जब हॉबीज़ को परस्यू करते हो, नए इंटरेस्ट को डेवलप करते हो, आपका जो एक माइंडसेट है वो ब्रॉड हो जाता है, है ना। आपने नई सीरीज देखी होंगी काला पानी, कितने सारे यहाँ पे एक तो सीरीज देखने के व्यू पॉइंट से आप बता सकते हो कि क्या क्या चीज़ें होती हैं, बट उसी एक सिंपल एक सीरीज ने आपको कास्ट सिस्टम के ऊपर भी बताया, है ना। कास्ट सिस्टम के बाद वहाँ पे एक्चुअली में कोविड के टाइम पे क्या सिनारियो हुआ होगा, गवर्नमेंट ने क्या डिफिकल्टीज जो है वो देखी हैं, कैसे लॉकडाउन इम्प्लीकेट हुए, वो एक्चुअली में आपको एक व्यू पॉइंट अलग से दे देता है। तो यूपीएससी एस्पिरेंट के लिए क्या है या कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का जो एस्पिरेंट है उसके लिए वो अलग पॉइंट व्यू से पॉइंट ऑफ व्यू से आप ये वो चीज़ें देखते हैं कि you have to switch you have to switch it, right. आपको जो स्विच है उसे फ्लिप करना पड़ता है, राइट, सर्टन सिनेरियोज में। तो वहाँ पे एक फर्स्ट या सेकंड एपिसोड में ही क्वेश्चन आ जाता है कि आप किसी एक की जान को जो है खतरे में डालेंगे या पांच जो है वहाँ पे उनको बचाएंगे। सो, ऐसी ऐसी चीज़ें जो हैं वो आपका इंटरेस्ट डेवलप करती है, है ना। अगर आप कोई सीरीज भी देख रहे हैं उसी बेसिस पे आप अपने आइडियाज़ को भी डेवलप कर सकते हैं, बस आपका माइंडसेट कैसा है वहाँ पे उसी वे से देखेंगे।
Then control of your emotions, right. Emotions कैसे, क्योंकि अब काफ़ी लंबी जर्नी है, मैराथन है। मेरे पर्सनल अकॉर्डिंगली मैं ये चीज़ बोलती हूँ, early success is a scandal, but I don't deny the fact कि किसी को अगर अर्ली सक्सेस मिल रही है तो वो स्कैंडल से ही मिल रही होगी। बट आप ये देखेंगे कि मैराथन जो भागते हैं वो ज़्यादा सक्सेसफुल रहते हैं। सो, अब आपको अपने इमोशंस यानी कि लाइफ टाइम जो आपको डिफिकल्टीज आती रही हैं उसको कैसे आप चैलेंज की तरह लेकर भी अपने जो गोल्स हैं उसे अचीव करते हैं उसके ऊपर फोकस करना है। अब ये नहीं है कि आप हमेशा पढ़ाई की तरफ ही फोकस्ड हैं तो आप अपनी फैमिली को बिल्कुल भूल जाएंगे, ऐसा नहीं होता कि इन केस अगर आप सपोज कीजिए आपने इतना पढ़ाई को डेडिकेट किया, अपना टाइम फैमिली को बिल्कुल इग्नोर कर दिया, but there comes a time जब आप बहुत बीमार हो जाते हैं तो वही फैमिली आपको हेल्प भी करती है, राइट। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल ऐसे बॉट बनकर या रोबोट बनकर नहीं बैठना है कि इमोशंस ही खत्म हो गए, या कई बार ऐसी सिचुएशंस भी आती है कि बच्चों को इतना दिल पे लगता है कि उनका पेपर क्लियर नहीं हो रहा है तो वो अब उस चीज़ को झेल नहीं पा रहे हैं, तो वो मेंटल स्टेबिलिटी अगेन हिल जाती है। Let your emotions flow through yourself. रोना आ रहा है रो, ठीक है, एक लिमिट में अपने इमोशंस को निकालते रहिए टाइम बाय टाइम, राइट। अगर आपकी फैमिली आपको प्रेशराइज कर रही है कि शादी कर लो, ये कर लो, वो कर लो, तो उनको समझाने की कोशिश करो। अपने इमोशंस को अगर आप एक प्रॉपर वाइब की तरह रेसिप्रोकेट करोगे तो वो आपकी फैमिली है, वो समझेगी। अगर दोस्त समझ सकते हैं वो तो स्टिल फैमिली है जो आपके डिफिकल्ट टाइम्स में आपका साथ दे रही है। नहीं समझ रहे हैं that is a different perspective, है ना। But most of the cases में आई हैव सीन कि फैमिलीज जो है वो समझ आते हैं, क्योंकि आपके आपसे ज़्यादा वहाँ पे उनकी प्रायोरिटी नहीं होती है लाइफ में, है ना। तो इसके अलावा अदर इंटरेस्ट की बात अगेन ये हॉबीज़ के साथ ही हम लेकर चल सकते हैं कि अब जनरल केसेस में आपको इंटरेस्ट डेवलप कीजिए। अब कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जैसे बैक बेंचर्स हैं, पढ़ाई में इतने तेज़ नहीं है बट करंट अफेयर्स उनको सारे पता है, तो वो उनके इंटरेस्ट के बेसिस पे होता है। अब कोई भी जॉब इंटरव्यू हो रहा है आपका तो वहाँ पे या इवन कि यूपीएससी के पैनलिस्ट से आपके बारे में पूछ लेते हैं कि आपकी हॉबीज़ क्या है, बिल्कुल ऐसा डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछते हैं। एंड उसी हॉबीज़ के बेसिस पे या इवन बीपीएससी के आप इंटरव्यूज देखेंगे वही हॉबीज़ के बेसिस पे आपसे आगे से आगे आगे से आगे आपका जो है पर्सनालिटी टेस्ट वो लेते हैं कि overall how much you have developed yourself. तो अब एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज न्यू आप हमारी एजुकेशन पॉलिसीज में कंपलसरी क्यों कर दी गई हैं, there is a reason behind that. पहले तो होता था ऐसा एजुकेशन सिस्टम हमारा कि सिर्फ पढ़ाई करके ग्रेडिंग सिस्टम है, बट अब पढ़ाई के अलावा एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज के ऊपर फोकस करना इक्वली ही इंपॉर्टेंट है। एंड सबसे बड़ी बात यहाँ पे वही है, एक्सेप्टेंस लेकर चलिए अपनी लाइफ में, राइट। पेपर क्लियर हो रहा है तो भी, नहीं हो रहा है तो भी, if you need some kind of break take a pause, ठीक है। पॉज जो है आपको क्या करेगा, पॉज किस वे में कि अगर आपका नहीं, आपको लग रहा है पेपर क्लियर नहीं हो रहा है, थोड़ा सा ब्रेक लीजिए, थोड़ा घूमिए फिरिए, लोगों से आपस में मिलिए, उनके नया पर्सपेक्टिव देखिए, एक नई हॉबी को डेवलप कीजिए, अपने आप को एक्सप्लोर कीजिए, ठीक है। आप पैदा हुए पेपर देने के लिए, ठीक है, पेपर जो है उसके बेसिस पे आप अपनी लाइफ को एडजस्ट मत कीजिए यहाँ पे, ठीक है। पेपर देना एक प्रायोरिटी है बट उसे पूरा लाइफ बना के यहाँ पे मत चलिए, ताकि आपके पास अगर वो पेपर क्लियर नहीं भी होता है तो प्लान बी ना रहे कोई। सो ओवरऑल हर एक सिचुएशन में अपने आप को आपको हैंडल कैसे करना है, दैट इज योर लाइफ.
एंड उसी बेसिस पे आप अपने आप को एडजस्ट कीजिए यहाँ पे लाइफ में एंड आगे तैयारी करते रहिए और भी बेटर तरीके से। So this was all which we discuss in the meeting, जो मुझे लगा कि आपको बताना बहुत ज़रूरी है। बीइंग एन एस्पिरेंट आपको पता होनी चाहिए कि आपको कैसे एक सीमलेस तरीके से दो बम्प्स आते हैं लाइफ में, बट अपने आप को एडजस्ट करना है उन बम्प्स के अकॉर्डिंगली। समटाइम्स आपकी स्टडीज़ को ज़्यादा टाइम चाहिए, वहाँ पे फोकस कीजिए, ठीक है। Be physically present, right. Time को अगर या प्रेजेंट को हम प्रेजेंट क्यों बोलते हैं, क्योंकि it is a gift, right. उस गिफ्ट को यूटिलाइज कीजिए। जहाँ पे आप फिजिकली प्रेजेंट हैं वहाँ पे मेंटली प्रेजेंट रहेंगे, बहुत बेटर रिजल्ट्स निकल के आएंगे। एंड घिसू पेपर है यूपीएससी का, we know, but still we know कि उसके अलावा आप जब फील्ड वर्क पे पेपर क्लियर करके जाते हैं तो पेपर के अलावा भी बहुत सारे सिनेरियोज ऐसे आते हैं जो कि आपको पढ़ाए नहीं जाते हैं। सिंस इंपॉर्टेंट जो है एस्पेक्ट लाइफ को भी यहाँ पे डिस्कवर करना है, right. So that was all for today. Thank you so much.